तो आज हम देखने वाले है कि हमारा जो physics का जो physics के जो mcq थे उसका पार्ट जो बना रहे थे हम ओके उसका ये पार्ट थी है इसमें हम फिर से देखेंगे कि 20 mcq जो physics से प्रिसेंट लिए हमारी जो ग्रूप D की एक्जाम होने वाली है कि वहाँ पर साइंस का वेटिज जादा है तो उसी को कंसेडर करके मैं ये सिर्स बना रहा हूं ओके तो लेट अस्टार्ट तो मारा फर्स कोश्चन है देखेंज इन डायरेक्शन अब दो वेव पासिंग फॉ दूसरे मेडियम में जाती है तो क्या होता है ओके तो इसका राइट आंसर है री फ्रैक्शन यहाँ पर देखते है कि सर यह री फ्रैक्शन होता क्या है यहाँ थोड़ा डायग्रावन के वाज़े से अंदर आ गया है री फ्रैक्शन का मतलब क्या है कि अगर कोई लाइट और के एक एक मीडियम से मतलब किसी की मेडियम में में अगर मां सब्सक्राइब करता हूं कि एब यहां कि ऑ़ यह से किसी वाटर या ग्लास में इंटर करते हैं तो होता क्या है कि टॉपके की डायारिक्शन तो यह हुनी चाहिए थी लेकिन यहां पर widen अब यह मला जो मीडियूम है वह हमारा थोड़ा देंजर vai जब भी लाइट रेयरर टु देंजर मीडियम में इंटर करती है तो यहाँ पे थोड़ा उसका बेंडिंग तो light जब हमारी retina पर focus करता है तो वो lens से पास होता है हमारे eye के lens से पास होता है तो ये कौन सा phenomena से पास होता है तो right answer है हमारे पास refraction अभी होता क्या है जैसे आप यहाँ पर eye देख सकते हो हमारे eye में ये जो white color का दीख रहा है इसे बोलते है crystalline lens होता है अगर आपको कोशन आ जाए कि सबसे outrest layer कौन सा होता है ये होता है cornea और इसे बोला जाता है lens अब जैसे lens light अंदर जाती है तो यहाँ पर उसका focus होता है और ये light ऐसे इसके retina के उपर focus होती है क्या होती है ये हो गया हमारे पास retina तो यहाँ पर जब light focus होती है तभी हमारे brain में images बनते है तो simple हो क्या रहा है कि lens क्या कर रहा है जो light straight जाना चाहिए था वो थोड़ा उसे bend करके भेज रहा है अब bending of light means क्या होता है reflection होता है तो हमारे eye में भी क्या हो रहा है reflection हो रहा है ओके next question के तरफ जाते है the speed of line in vacuum is represented as तो हमें सभी को पता है कि speed of light A से रिनोड किया जाता है A मतलब acceleration होता है V मतलब velocity होता है I मतलब inertia होता है तो हमारे पास एक letter है C तो C से रिनोड किया जाता है यह आप बात याद रगना और a friend important formula है जैसे Einstein ने इंपॉर्ड फर्मुला दिया था that is the E is equals to mc square okay E is equals to mc square तो यहाँ पर इसे बोला जाता है mass and energy relation where E is the energy mass उस particle का होता है M का होता है mass of the particle and C is the speed of light okay यह किस ने दिया था Einstein ने दिया था next question तो के रप मोग करता है twinkling of star is due to which optical phenomena okay तो हमारे पास जो star twinkle करता है तो वो कौन से optical phenomena की वज़े से है okay तो यह optical phenomena है हमारा पास reflection right answer है reflection तो फिर से अब सर यह reflection यहाँ पर हम कैसे समाझते है जान दूँ यह है हमारा earth का atmosphere यहाँ पर air है और यह हमारे पास star तो star का जैसे light हमारे atmosphere में इंटर करता है यहाँ पर vacuum है means यह rarer medium हो गया तो जैसे air में इंटर करता है यह होता है band क्या होता है band and due to the different layer कभी-कभी क्या होता है कि atmosphere की अलग अलग लग layer के वज़े से density change होती है तो जैसे density change होती है light की speed कम ज़्यादा कम ज़्यादा हो जाते है and इसके वज़े से हमें क्या लगता है कि यह जो star बहुत जो दूर है is distant object है वो ऐसा लगता है कि light on-off on-off हो रहा है इसी ही बोला जाता है twinkling of star and tinkling of star यह किसका फिनामना है यह reflection of the light का ही फिनामना है next question की तरब जाते है next question है हमारा पास light from the sun falling on a convex lens will converge at okay convex lens के उपर जब light गिरे गया तो वो कौन से point के उपर converge होता है तो वो होता है focus के उपर converge कहापे होता है focus के तरब अभी यहाँ पे कुछ फिनामना ध्यान दिना है दो lenses होता है एक होता है कौन के और एक होता है तो यहाँ पे आप जो देख सकते हो यह convex lens है यह होता है उसका focus focus means क्या होता है focus means ऐसा point अगर हम एक तरफ से light डालेंगे तो यह light किसी एक point पे क्या होता है मतलब focus हो जाता है इसी point को क्या कंजरे करते है focus consider करते है तो जहाँ पे light मतलब converge होता है एक जब के पे आके मिलता है उसे भोले लगा है focus next question है scattering of light can be seen in तो यह जो scattering का फिनामेना है किस किस में दिखाई देता है scattering का फिनामेना तीनों इसमें भी दिखाई देता है scattering से sky का blue color दिखाई देता है sun का reddish color होता है और जब sun डूमने लगता है sunset होता है तब भी reddish color जो दिखता है sky का और sun का ये दो तीनों भी फिनामेना scattering of light के वज़े से है तो answer is the all of the above अब यहाँ पे question main है कि scattering of light होता क्या है तो first of all ये आपको बात ध्यान रखनी है कि अगर हमारे पास sun से light आ रहा है हमें पता है कि sir atmosphere में बहुत सारे particle है either it is the air particle water particle smoke particle तो बहुत सारे particle है तो light जब ये particle से टकराती है तो वो इधर उधर फैल जाती है अब होता क्या है कि maximum time जो blue light होती है वो उपर के direction में चले जाती है जो बाकी की light होती है वो नीचे के direction में चले जाती है तो maximum time हमें क्या लगता है कि जो sky है वो blue होता है लेकिन हमेशा ऐसा नहीं होता है कि blue light ही उपर जाएगा ये depend कहता है कि distance कितना है sun का तो हमेशा scattering of light के वज़े से क्या होता है कि हमारा जो sky होता है blue दिखता है कभी sun हमें reddish दिखता है sunset या sunrise के वज़े से तो ये किस के वज़े से होता है scattering of light next question है the change in focal length of human eye is cause due to तो human eye का जो focal length होता है ये किस के वज़े से होता है तो इसका right answer है हमारे पास ciliary muscle अपसर ciliary muscle होता है क्या है ध्यांदो ये muscle आप यहाँ पे ये जो देख सकते हो ये वाला ये जो lens को पकड़के है ओके इसे बोला जाता है ciliary muscle अपसर हमें पता है कि हमारे आखों में भी एक lens है तो ये ciliary muscle क्या करता है इसे खीचने का क्या करता है कभी-कभी ये tight होता है कभी-कभी ये relax होता है तो इसके वज़े से क्या होता है ये जो lens का size है वो कम जादा होते रहता है और मैं पता है कि अगर मैं lens का size कम जादा करूंगा तो depend करता है ज़्यादा size होगा तो focus जल्दी होता है अगर मैं size कम कर दूंगा मतलब यह पतला कर दूंगा तो focus दूर होता है तो depend करता है कि यह जो lens है lens की thickness क्या है अगर lens की thickness कम है तो focus दूर होता है और lens की ठीकने जादा है तो focus नजदीक होता है तो यह adjust कोन कर रहा है? Ciliary muscle adjust कर रहा है Next question है हमारे पास the ability of eye lens to adjust the focal lens इसे क्या बोला जाता है तो eye का जो lens है वो इसका जो ठीकने से वो कम ज़्यादा हो रहा है इसे बोला जाता है power of accommodation या accommodation power of eye ठीक है? तो simply इससे पहले हमने लिखा था कि यह जो हमारे पास यह lens है यह lens का size कम ज़्यादा हो रहा है पॉन का रहा है से लिए मसल यह lens का size की कम ज़्यादा हो तो बोलते accommodation power okay next question है हमारे पास the crystalline lens of a people at old age become a milky and a cloudy this condition is known as means को यह जो बीमारी होती है यह old age people में बहुत साथा दिखाए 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 जैसे कर मैं बोला जाता है जिसे मूतिया बिंदू को क्या बोलते cataract तो कुछ इस तरह दिखाए देता है मोतिया बिंदू यहां पे आप सकते हो कि यह जो pupil है pupil में है white color में की color आया है ओके and इसके वजह से क्या होता है old age paper को देखने में प्रोब्लम हो जाती है तीजसे बोला जाता है क्या बोला जाता है तो राइट आंसर है हमारे पास हाइपर मेट्रोपिया सर फार साइट मेंस क्या होता है रोशनी ओके फार मिन्स हमारे आखों की रोशनी दूर चली गई है हमें दूर का दिख रहा है नजदिक का नहीं दिख रहा है तो हाइपर मेट्रोपिया में हमें दूर का दिखता है नजदिक का नहीं दिखता है इसका अपोजिट एक होता है मायोपिया मायोपिया में क्या होता है नजदिक का दिखता है दूर का नहीं दिखाई देता है हाइपरमेट्रोपिया में दूर का दिखाई देता है नजदिक का नहीं दिखाई देता है मायोपिया में नजदिक का दिखाई देता है दूर का नहीं दिखाई देता है माइओ पिया को और क्या बोलते हैं माइओ कर दो कर दो किया होता है तो इसका अलसर है हमारे पास कशलर ब्लाइडनेस एक्चिली होता क्या है कि हमारे पास जो human eye, human eye में दो ट limiting of cell होता है एक होता है Porns, दूसरे होता है Roads कोंस का काम क्या है यह colorful light जो होता है उसे it Tut करने का क्या हता है Rods जो होता है वह ब्लाक and white light को Detect करने का काम गता हूँ अभी कभी कभी क्या हो जाता है कि किसी परसन में अगर कौन सेल कम होगे तो उसे कलर बराबर दिखाएने देते हैं अब specially हमारे पास red color, green color, blue color ये जो color है अब किसी परसन को अगर color blindness है तो ये तीन color वो distinguish नहीं कर पाता है उसे कैसा लगता है कि ये तीनो color gray है अब ये अलग-अलग परसन में ये अलग-अलग दिखाए देता है लेकिन में ये तीनो color उसको gray दिखाए देता है इसलिए बहुत ज़्यादा आर्मी के medical में भी ये problem होती है कि आप color blind हो या नहीं ओके ये चेक किया जाता है ठीक है तो एक इसके वज़े से है अगर कोन सेल बहुत कम है या है ही नहीं तो ये problem होती है in which of the following does light travel the fastest तो light travel fast खाप करते है तो सबसे fast travel करते है वो air तो right answer है हमारे पास air अब सब्सक्राइब करता है तो सब्सक्राइब करता है जिससे हम c से denote करते है डिपेंड करता है density of medium अब सब्सक्राइब पता है कि air के density बहुत कम होती है उसके बाद हमारे पास नंबर आता है water उसके बाद आता है हमारे पास solid लिए होगे liquid तो सबसे आदर स्पीड एयर में उससे कम liquid में और सबसे कम solid नहीं ठीक है sorry which of the following is the good conductor of electricity इस में से कौन सा electricity का good conductor है तो में पता है iron metal है और metal always the good conductor of electricity एक है तुक है electrical resistivity of the metallic wire depends upon its material okay तो यह किसके पर डिपंगार थैंड मैटेल के ओपर अभी धान दू resistivity or resistance यह होगया resistivity और यह होगया रो इसे बोलते है रो ओके यह रो किसले होता है यह रोगया resistivity के लिए होता है और यह होता है resistance resistivity material के ओपर depend करता है याद रहतना material के ओपर मतलब thee copper है Filver है Gold है Iron है यह material कोई साला थैंग है उसके ओपर resistivity depending करते है resistance depends कर था है length और यह याद रहतना पतरों से इलेक्रिकी पास नहीं होती है उसे बोला जाता है इन्सलेटर के देख सकते हैं कि मारे पास जो गूर्ड ऑता है वोड में से electricity पास नहीं होती है तो one of the reason is जाए कि सर रेजिस्टर्स बहुत हाए है बोट का रेजिस्टर्स बहुत हाए है दूसरा reason है कि सर वोड में free electron बहुत कम होते है अगर free electron जादा है resistance कम है तो वो होगे conductor अगर resistance जादा है free electron बहुत ज़्यादा है देन यह होगे इंसुलेटर सब्सक्राइब बहुत कम है वो होगे इंसुलेटर ओके टंग्स्टन यूजिंग वीच आफ दो फॉड़रिंग टंग्स्टन यह जो मतेरियल है जैसे वोल फ्रम भी कहा जाता है कौन से डिवाइस में यूज होता है तो यह और पर स् ل Har крепling तो यहाँ पे होता है यह टंग्संड का चोटा सा वायर और एक बात आप्को बताने है यह पे एक ग्यास होती है यह कि लिए होते है यह किसके लिए होती है कि यह इसी एज लोगशिंग स सविष्ट ना रहा हम बोहने पास जो चिन होता है यह उसे झाहँ में के जो पॉकेट होता है या जो भी फूड माटेरियल पॉकेट में भरा जाता है उसमें भी ग्यास होती है ओके तो आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बताओ कि यह कूण से डाइप की ग्यास होती है ओके टंस्टन का यूज किया क्यों किया जाता है क्योंकि इसका मेल्टिंग प सब्सक्राइब करना चाहता है लेकिन बीच के प्रफजीशन प्रवइड कर रहे हैं तो ओगाफ हाय रजिस्यस्टन्स अगर में बहुत कम M से इसके बाद aluminum का नम्मर आता है एक है aluminum copper की बाद aluminum के यूज किया जाता है ठीक है silver का resistivity बहुत कम है इसलिए silver सबसे अच्छा conductor होता है किसका electricity best conductor of electricity अभी बताया मैंने best conductor of electricity होता है है silver one of the reason is that key silver में resistivity बहुत कम होता है और फिर इलेक्ट्रों सबसे जादा होता है magnetic field lines emerge from magnetic field and कहा से निकलते तो आप simply यहां पर देख सकते हो यह नौर्थ पूल और यह हमार पास सौथ पूल होता है तो magnetic field in aassenical रहा है और यह क्या जा रहा है साफ पूल में जा रहा है एसे निक है और सॉद्पूल में जा रहा है और characteristic है कि magnetic field line कभी एक दूसरे को इंटर्सेक्ट नहीं करेंगा इक और सबसे जादा density magnetic field line की कहा पर होती है पूल्स के नजदीक होती है सबसे कम डेंसिटी जैसे दूर जाते है वहांपे डेंसीटी कम होर जाते है ठीक है ठीक है ऑफ लोड़िग हैपन द्यूटट तो ओबर लड़िंग इस के वजह से होता है तो आफ डाइम ये होता है अगर शॉर्ट सरकिट हो जाए ओके सब स्राइ अग्लीम हो जाए सर्किट में तब होता है ओवरलोडि अगर सडनली करेंड बढ़ गया है वोल्टेज बढ़ गया तो इसके वज़े से भी ओवरलोडिंग होता है ठीक है तो आंसर है मार पास बहुत एए और बी ओके तो आयो होब हमने यहाद तक आपको सभी क्लियर हो गया ह होगा इसके रिगार्डिंग कुछ बेडाउट होता है आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बता सकते हैं अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और मैं चनल क्योंकि फ्रेंड्स आप सपोर्ट करोगे तो मैं ऐसा ही वीडियो आपके लि अगर किसी भी एक्जाम में पोचा जाता है तो आप बिंदास उसका जवाब दे सकते हैं ओके तो प्लीज शेयर एंड सब्सक्राइब इस चानल एंड पीज सपोर्ट ओके थैंक यू फॉर वाचिंग मैं वीडियो इसका में एक्सपार्ट जल्दी आएगा सो स्टे ट्यू सब्सक्राइब किसी ठीयर एंड गवाब किसी एंड बिंदास्टार एंड शेयर एंड लिएका जवाब एंड प्लीज देसे वाचिंग इस तक्का झाल में जबने खिर्ट एंड नेक्ट आपकर उश्यों इस चानल एंड में प्लीज एंड झाल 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 झाल